दोस्तों, मैं जानता हूं कि Satoshi Stacker India की कम्युनिटी यानी कि मेरे रोज के यूट्यूब दर्शक इस तरह की जिगजैग फॉर्मेशन से भली भांति वाकिफ हैं, क्योंकि मैं ऑलमोस्ट अपनी हर वीडियो में ये रेंज दिखाता हूं। और आप ये भी जानते हैं कि अगर आप जूम इन कर करके देखेंगे वन आवरली टाइम फ्रेम पर तो आपको लगेगा कि प्राइस में बड़े-बड़े पंप आ रहे हैं, बड़े-बड़े डंप आ रहे हैं, बट नेट नेट अगर आप जूम आउट करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि बिटकॉइन का प्राइस जो है वो जो अपना उसका बॉटम है सो कॉल्ड 17,800 का, उसके आसपास ही तो घूमा है ना। तो ज़्यादा उत्साहित मत होइए, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। आज सेल्सियस की बैलेंस शीट भी हमारे हाथ लगी है तो पता चलेगा कि सेल्सियस के पास कितना डेट है। चाइना की इन्फ्लेशन के बारे में बात करेंगे, यूएस की इन्फ्लेशन के बारे में बात करेंगे, यूएस में दो हफ्ते में जो अगला रेट हाइक आने वाला है, क्या एक परसेंट का रेट हाइक आएगा, उसके बारे में बात करेंगे। मजेदार वीडियो है दस मिनट की। दिन का सबसे महत्वपूर्ण, सबसे ज्यादा प्रॉफिटेबल निवेश है मेरे ख्याल से, अगर आप समय की बात करें तो। तो पूरी वीडियो देखना मत भूलिए। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। अगर हम फोर आवरली टाइम फ्रेम पर देखें तो मैं जो मेरे रोज के दर्शक है, जैसे मैंने पहले कहा कि ये जो जिगजैग फॉर्मेशन है ये वाली, ये मैं तो आपको बहुत पहले बता चुका हूँ कि हम इसी तरीके से चलेंगे, ये पीड़ा लंबी चलेगी। पर अच्छी बात यह है कि अभी हम फोर आवरली टाइम फ्रेम पर देखें तो हायर हाइज बन रहे हैं, है ना, और हायर लोज बन रहे हैं। तो ये एक अपवर्ड ट्रेंड है। एटलीस्ट अगर ये एक पैरेलल बना ले अगर हम, तो ये पैरेलल ऊपर की तरफ इशारा कर रहा है, बहुत ही सटीक तौर पे नहीं बट हल्का सा ऊपर की तरफ इशारा कर रहा है। अगर रफ फॉर्मेशन देखें तो इस फॉर्मेशन को देखते हुए डेफिनेटली यहां से जो मोमेंटम बना है मेरे विचार से बाईस हजार दोबारा से हिट होना चाहिए। पर यहां पर मैं आपको एक ब्यूटीफुल ट्रेड बताऊंगा जो मैं लेने वाला हूं और उस ट्रेड की स्ट्रैटेजी भी बताऊंगा कैसे ऐसी बेयर मार्केट में भी हम अच्छे अच्छे ट्रेड ले सकते हैं। बाईस हजार से मैं बाईस हज़ार दो सौ से मैं एक शॉर्ट लेने की प्लान कर रहा हूं। वो शॉर्ट लेने का मेरा कॉन्फिडेंस इसलिए क्योंकि अगर आप ये देखें बाईस हज़ार से हमें रिजेक्शन मिला, बाईस हज़ार दो सौ से उसके कुछ दिनों बाद फिर से रिजेक्शन मिला और उसके कुछ दिनों बाद फिर रिजेक्शन मिला। तो ऐसा एक ट्रेंड बन रहा है कि बाईस हज़ार दो सौ यानी कि हमारे 200 वीक्स मूविंग एवरेज, अब मैं बार बार बता चुका हूँ, कई महीनों से आपको बता चुका हूँ, अब तक आपको याद हो गया होगा कि बाईस हज़ार पाँच सौ हमारा 200 वीक्स मूविंग एवरेज है, उसको तोड़ना इतना आसान नहीं है। एंड हेंस मेरे विचार से हम यहां पर एक अच्छा ट्रेड ले सकते हैं इन दिस रेंज। <coughs> जिन लोगों ने बॉटम से ट्रेंड से ट्रेड लिया था उनको भी फायदा है, जो टॉप से शॉर्ट लेंगे उनको भी फायदा है। तो नेट नेट इस पूरी उता, उतार चढ़ाव के अंदर हम मल्टीपल ट्रेड ले सकते हैं अगर हम दस दस बीस बीस तीस परसेंट के प्रॉफिट बनाना चाहें विद अ स्टॉप लॉस। अब ये स्टॉप लॉस क्या बला है आप अच्छे से जानते हैं, बट फिर भी मैं समझा दूं। स्टॉप लॉस से मेरा अभिप्राय ये है कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि ये रेंज रहेगी सत्रह हज़ार आठ सौ से लेकर जो ऊपर की बाईस हज़ार पाँच सौ की रेंज है। अब कहीं ना अगर यहाँ पे रेंज टूट जाती है, मान लीजिए जब मैं अगर यहाँ से शॉर्ट लेता हूँ बाईस हज़ार पाँच सौ के आसपास से शॉर्ट लेता हूँ और प्राइस जो है वो रिजेक्ट होने के बजाय, जो मेरा एक्सपेक्टेशन है कि बाईस हज़ार पाँच सौ से प्राइस रिजेक्ट होकर नीचे आएगा, प्राइस रिजेक्ट होने के बजाय और ऊपर चला जाता है, तो क्या होगा? तो फिर एटलीस्ट मैं अपना ट्रेड जो है रोक सकूं। मतलब ये जिगजैग के अंदर कभी-कभी जिगजैग जो है वो लाइन क्रॉस करके ऊपर जा सकता है ना, आप जानते हैं, आप पहले देख चुके हैं ऐसा। कोई भी सपोर्ट रेजिस्टेंस इतना सटीक नहीं होता है। बाईस हज़ार पाँच सौ जबरदस्त रेजिस्टेंस है, बट हो सकता है कि अगर हम उसको तोड़ के आ जाए, मैं थोड़ा सा विस्तार से समझा रहा हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता, मुझे डर लगता है कि मेरे कहने पे लोग ट्रेड ले लें और बाद में फिर पछताएं।
तो उसके लिए मैं आपको कह रहा हूँ कि स्टॉप लॉस अपना अच्छे से रखें। अपेक्षा रहेगी कि प्राइस यहाँ से ऐसा करके रिजेक्ट होकर आएगा। अब मान लीजिए प्राइस ऐसा करके रिजेक्ट करके नहीं आता, एक सेकंड मैं आपको यहाँ पर एक ई एम आई दिखाता हूँ अपना। ये बाईस हज़ार पाँच सौ हमारा 200 वीक्स मूविंग एवरेज है, वो एग्जैक्टली यहाँ पर आता है। तो मेरा मानना है कि प्राइस यहाँ से रिजेक्ट होकर आ जाएगा, बट क्या पता इसके हल्का सा ऊपर जाके रिजेक्ट होकर आए। तो वहाँ पर आपको अपना स्टॉप लॉस बनाना है कि अगर प्राइस ऊपर चला जाता है तो आपको इन अनलिमिटेड लॉस ना हो। यहाँ से हमें शॉर्ट लेना है, बट अगर प्राइस एकदम से ज़्यादा ऊपर चला गया तो आपके पास एक लिमिट होनी चाहिए। सरल शब्दों में मैं आपको स्टॉप लॉस समझा रहा हूँ कि यार तेईस हज़ार पाँच सौ या चौबीस हज़ार यहाँ पर अगर प्राइस चला गया तो फिर मैं एग्जिट ले लूंगा, जो भी मेरा लॉस होगा वो मैं ले लूंगा। रिस्क है ना ट्रेड में, कोई गारंटी तो है नहीं। सारे आंकड़े दर्शा रहे हैं कि अगर हम बाईस हज़ार पाँच सौ से शॉर्ट लेते हैं तो इट्स अ प्रॉफिटेबल ट्रेड कि डेफिनेटली प्राइस यहाँ से नीचे आएगा। अभी भी आया है, बार बार आया है, इस बार भी आ सकता है, बट प्राइस इतना ऊपर चला गया मान लीजिए, तो किस लेवल पर आप अपना स्टॉप लॉस रखना चाहिए ये आपको कोई भी नहीं सिखाएगा। मेरे विचार से आपको किसी से सीखना भी नहीं चाहिए, आपको खुद अपना रिस्क देखना चाहिए। ये दहलीज है मेरे विचार से। मैं जब स्टॉप लॉस लगाता हूँ तो, तो मैं ऐसा बहुत टाइट स्टॉप लॉस लगाता हूँ, बाईस हज़ार आठ सौ, बाईस हज़ार नौ सौ, कोई बात नहीं, मेरा ट्रेड चला गया ना, छोटा सा लॉस हुआ, ज़्यादा बड़ा लॉस मैं नहीं लेता हूँ। हालांकि गलतियाँ मैंने भी की हैं, मैंने भी अपनी गलतियों से सीखा, बट ये एक छोटा सा क्विक लेसन था, मैं थोड़ा सा डाइग्रेस कर गया, माफ़ कीजिएगा, बट ये स्टॉप शॉर्टिंग के ऊपर मेरा छोटा सा लेसन था। चलते हैं स्टॉक एस एन पी 500 के ऊपर। स्टॉक मार्केट में हल्की सी हरियाली दिखाई दे रही है, पर मैं दोस्तों यहाँ पर दो मिनट बताऊंगा स्टॉक मार्केट के बारे में। इन्फ्लेशन के नंबर बहुत बुरे आए हैं, रेट हाइक मार्केट चिल्ला चिल्ला के कह रही है कि एक परसेंट का रेट हाइक भी हो सकता है, और अगर रेट हाइक एक परसेंट का होता है तो आप फिर तैयार हो जाइए। वैसे तो हम ऑलरेडी तैयार हैं, हमारी कम्युनिटी तैयार है एक लंबी रिसेशन के लिए, है ना। तो यहाँ पे अगर एक्सपर्ट्स की देखें ज़रा, तो आर्थर हाइज ने कहा है कि <clears throat> यूएस जो है वो प्रिंटिंग दोबारा से स्टार्ट करेगा। अब ये क्या चीज़ है, आप देखिए इन्फ्लेशन इतना हाई है, इन्फ्लेशन क्यों हुआ मेरी कम्युनिटी ऑलरेडी जानती है, क्योंकि पिछले तीन साल से हम मनी प्रिंटिंग भयंकर तरीके से कर रहे थे। आप ये भी जानते हैं इस चैनल के माध्यम से कि पिछले दो ढाई साल में हमने इतनी मनी प्रिंटिंग करी है जितनी पिछले सत्तर साल में हुई है यूएस में। तो मार्केट में एक्सेस सप्लाई मनी की है, इसलिए चीज़ें महंगी हो रही हैं, इसलिए इकोनॉमी जो है फिर भी इतनी बुरी नहीं है। बट सडनली मार्केट ने, यूएस फेडरल गवर्नमेंट ने ब्रेक लगाई है जोर से, सौ की स्पीड पर चल रहे थे, जोर से ब्रेक लगाई, यानी कि रेट भी हाई करने शुरू कर दी और मनी प्रिंटिंग भी बंद कर दी। पर ये कितने लंबे समय तक चलेगा, यहाँ पे मैं आपको एक ऐसा आउटलुक देता हूं जो आपको कोई नहीं बताएगा। दोस्तों अगर आप चाइना से कंपेयर करें, चाइना का जो सीपीआई है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, वो है 1.7% in the first half of the year. Imagine 1.7% versus 9.1%। China में महंगाई की बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है। अब अमेरिका को जो सबसे ज़्यादा डर लगता है वो लगता है चाइना से। इसका मतलब चाइना के भी क्वार्टरली जो जीडीपी के नंबर आएंगे वो आने वाले हैं। आप इंडिया में कल भी पढ़ चुके होंगे कि हमारे यहाँ पर इकॉनमी 7.7% से ग्रो करने वाली है। क्या बात है, एक तरफ इंडिया 7.7% ग्रो कर रहा है जो अमेरिका के लिए बड़ी थ्रेट नहीं है। चाइना अगर ग्रो करेगा अच्छे तरीके से, यानी कि अगर इन्फ्लेशन इतनी कम है तो डेफिनेटली उनकी भी ग्रोथ रेट बहुत अच्छी आने वाली है। ये अमेरिका के लिए अपने वर्चस्व को स्थापित रखने के लिए, अपनी नंबर वन पोजीशन को स्थापित रखने के लिए बहुत खतरनाक सिचुएशन है। इसीलिए आर्थर हेज के इस पर्सपेक्टिव से मैं बहुत सहमत हूं कि अमेरिका दोबारा से मनी प्रिंटिंग जल्दी शुरू करेगा, रेट हाइक्स को बहुत जल्दी रोकेगा।
आज के डेट में उनके लिए इन्फ्लेशन सबसे बड़ी समस्या है। एक दो महीने बाद उनके लिए रिसेशन सबसे बड़ी समस्या होगी, या ये कहें कि ग्रोथ सबसे ज़रूरी चीज़ हो जाएगी। तो ये आप मेरी बात ध्यान रख लीजिए। पॉजिटिव बात कर ही रहे हैं तो एक और पॉजिटिव बात करते हैं कि ये तो रही बिटकॉइन और अर्थव्यवस्था के बारे में पॉजिटिव बात, क्या कि मनी प्रिंटिंग दोबारा से शुरू होगी, रेट हाइक्स रुकेंगे बहुत जल्दी। इथीरियम के बारे में अच्छी खबर यह है कि इथीरियम का मर्ज अकॉर्डिंग टू इन भाई साहब 19 नवंबर सितंबर को आने वाला है। तो ये डेट नोट कर लीजिए। इस चैनल पर आपको बड़ी बड़ी डेट्स बताई जाती हैं, आप याद रखते हैं। इसी तरीके से आपको पता था कि 14 जुलाई को रेट हाइक आने वाला, माफ़ कीजिए इन्फ्लेशन के नंबर आने वाले हैं, आप प्रिपेयर्ड थे 9.1 के लिए। आपको बताया गया कि तीसरे हफ्ते के एंड में रेट हाइक आएगा, उसके लिए भी आप तैयार हैं। आपको पता है कि 100 की स्पीड पर ब्रेक लगेगी तो एकदम से झटका भी लगेगा, आप उसके लिए भी तैयार हैं। आप बिटकॉइन को नीचे जाते हुए उस, उस दिन, उस पर्टिकुलर दिन, आई थिंक 28 जुलाई है, मैं भूल रहा हूँ यहाँ पर वो डेट, हमने पहले एक स्पेशल वीडियो बनाई थी, इसमें हमने डेट्स कवर की थी। 28 जुलाई को यूएस अनाउंस करेगा ऑफिशियली कि हमारा रिसेशन आ चुका है, क्वार्टर वन क्वार्टर टू नेगेटिव है, हम रेट हाइक करने जा रहे हैं, रेट हाइक होगा बहुत ज़बरदस्त वाला। तो आप उन सब चीज़ों के लिए तैयार हैं। ये एक पॉजिटिव डेट के लिए भी तैयार हो जाइए। 19 सितंबर इथेरियम का मर्ज हो रहा है। अब यहाँ पर एक बड़ी खबर दोस्तों, हमें बैलेंस शीट मिल गई है सेल्सियस की। इस चैनल पर हमने आपको बार बार लगातार सेल्सियस के बारे में अवगत कराया है। यहाँ पर क्योंकि वो चैप्टर 11 के लिए फाइल कर रहे हैं, उन्होंने अपनी बैलेंस शीट निकाली है मार्केट में। 5.5 बिलियन डॉलर, पाँच दशमलव पाँच खरब डॉलर की उनके पास लाइबिलिटीज़ हैं। मैं बताऊंगा लाइबिलिटीज़ क्या होती हैं, और करीब चार, साढ़े चार बिलियन डॉलर की एसेट्स हैं। अब यूज़र लाइबिलिटीज़ हैं उनके पास। 4.7 बिलियन डॉलर के लोगों से उन्होंने, यूज़र से, मेरे से, आपसे, मैंने तो नहीं डाला है सेल्सियस में, बट जनता से पैसे लिए हुए हैं। और जो उनके पास रिजर्व्स हैं, S T, S T ETH, wrapped bitcoins, cash, blah blah blah, वो सब चार बिलियन डॉलर्स के हैं, चार पॉइंट तीन बिलियन डॉलर। तो नेट नेट सेल्सियस के पास एक दशमलव दो बिलियन डॉलर की डेफिशिएंसी है। आपको ये सब जब आप बैंक्रप्सी के लिए फाइल करते हो तो आपको ये पब्लिक लिस्टिंग, पब्लिक डिटेलिंग देनी पड़ती है, उन्होंने दी है। अब यहाँ पर एक उम्मीद की किरण जागी है कि शायद अगर कोई बड़ा व्यक्ति देख रहा हो, एफ टी एक्स का जो ओनर है या कोई भी बड़ा व्यक्ति या बाईनैंस के जो सी जेड हैं ओनर, वो अगर देख रहे होंगे यार सिर्फ एक बिलियन डॉलर का नेट देकर मुझे इतनी बड़ी बुक मिलेगी, इतनी बड़ी लोन बुक मिलेगी 5.5 बिलियन डॉलर की, तो मैं क्यों ना लूँ। अगर मैं सी जेड हूँ और मेरे पास एक बिलियन डॉलर, डेढ़ बिलियन डॉलर हो, तो मैं इस कंपनी को बेल आउट करने की कोशिश करूंगा। आप देखते हैं, मेरे काफ़ी दर्शकों ने वोट किया एक्टिवली, उनका अपना ओपिनियन है, अपना मत है, अच्छा है, गुड टू सी कि मेरी ऑडियंस के पास भी अपना, अपना खुद का ओपिनियन है। बट यहाँ पर लग रहा है कि चीज़ इतनी ज़्यादा बिगड़ी नहीं है। आपके पास साढ़े चार बिलियन डॉलर की एसेट्स पड़ी हैं, आपको साढ़े पाँच बिलियन डॉलर के डेट पे करने हैं, ठीक है, यू कैन स्टिल छः हज़ार सात हज़ार डॉलर यानी कि एक बिलियन डॉलर छोटी अमाउंट नहीं है, बट आप फिर भी बेल आउट किए जा सकते हो।
ठीक है ना। तो इन्होंने, अच्छा एक यहाँ पर एक अच्छी चीज़ और यहाँ पे मैं आपको बताऊं, पॉजिटिव खबर है, यूएसडीसी जिसका मैं बहुत बड़ा फैन हूँ, फैन तो नहीं हूँ, यूएसडीटी मुझे पसंद नहीं है, मुझे लगता है टेथर फ्रॉड है। यूएसडीसी पहला स्टेबल कॉइन है जिन्होंने अपने किताब को खोल के लोगों को दिखाया। उन्होंने कहा देखो हमारी मार्केट कैप है पचपन बिलियन डॉलर, यानी लोगों के पास पचपन बिलियन डॉलर वर्थ की यूएसडीसी है, उसमें से ये रहे हमारे बयालीस बिलियन डॉलर के यूएस ट्रेजरी बिल, यानी कि सरकार के बॉन्ड खरीदे हैं भाई साहब ने, बहुत अच्छी बात है। और इन्होंने क्या कहा है, अब अगर आप देखिए ट्रेजरी बिल क्या होता है, उस पर two point three three percent का इंटरेस्ट मिलता है। तो यानी मोटा मोटा यूएसडीसी की जो कंपनी है, पेरेंट कंपनी है, उन्होंने forty two, forty three billion dollars के यूएस ट्रेजरी बिल दिए हैं, जिसके ऊपर उनको ढाई परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है, यानी कि बहुत अच्छा खासा इंटरेस्ट कमा रहे हैं। सिर्फ एक ब्लॉकचेन चलाने के लिए इनको ऑलमोस्ट 120 मिलियन डॉलर पर एनम की इंटरेस्ट रेट मिल रही है, और बाकी जो 12-13 मिलियन उनके पास कैश है। यूएसडीसी इज सेफ, यूएसडीसी कहीं नहीं जा रहा है, आप यूएसडीसी आराम से अपने पास रख सकते हैं, ऐसा एटलीस्ट अभी मुझे देखने को लग रहा है, क्योंकि मैं आपसे एक खबर शेयर कर रहा हूँ। यूएसडीटी से बचकर रहिए, और इसीलिए हम अपने जो वीकली गिव अवेज भी हैं वो यूएसडीसी में देते हैं। मेरा उससे उनका पर्सनल रिलेशनशिप कोई नहीं है, स्टेबल कॉइन वैसे भी आपको क्या फ़ायदा देगा, बट मैं आपको यूएसडीटी के पतन से बचाना चाहता हूँ, जो शायद कभी भी हो सकता है, मार्केट बहुत ही डामाडोल है, तो यूएसडीटी से बचकर रहिए। और हमारा गिव अवे भी जो है पचास डॉलर का हर हफ्ते का वो यूएसडीसी में होता है, जिसका आज का सिंपल सवाल आपके लिए ये है, मैंने जैसा आपको कहा 28 जुलाई को यूएस रिसेशन अनाउंस करेगा, जीडीपी के नंबर्स आएंगे, सब कुछ, बट वो एक रेट हाइक करेगा। क्या वो एक परसेंट का होगा या पॉइंट सेवन फाइव परसेंट का? मार्केट इस समय कह रही है एक परसेंट का, मुझे लगता है पॉइंट सेवन फाइव परसेंट का, बट उसके बेसिस पे आपके पोर्टफोलियो को बहुत क्षति हो सकती है। तो इसलिए वोट कीजिए, कमेंट कीजिए नीचे, और अगर आप कमेंट करते हैं तो आप पचास डॉलर भी जीत सकते हैं, और एटलीस्ट आप रिसर्च करेंगे, आप जिज्ञासु बनेंगे कि यार ये रेट हाइक क्या होता है, इससे मेरे पोर्टफोलियो पे क्या फर्क पड़ेगा, क्या बिटकॉइन और नीचे जाएगा। तो अपनी रिसर्च कीजिए, सजग बनिए, सक्षम बनिए और सेल्फ डिपेंडेंट बनिए, किसी पे डिपेंडेंट मत रहिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।